तो आज में एक नए इंबॉक्सिंग लेके आ गया हूँ हमारे नए पोको के डिवाइस के पोको X3 प्रो जो कि आपने मतलब देखा होको 20,000 के रेंज में बहुत ही बढ़ी डिवाइस है अगर compare करें इसे किसी भी मतलब इस प्राइस सेङमेंट के डिवाइस में तो यह सबसे powerful device माना जाता है कि इसमें 800 series का प्रोसेसर मिलता है जो कि बहुत ही मतलब powerful है और iस range में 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 मेरे को नहीं लगता है कि इसको कोई compete कर सकता है इस डिवाइस को तो चलिए आज इसी के अन्बॉक्सिंग करेंगे और जानेगे कुछ इसके एडवांस फीचर्स के बारे में तो चलिए अब अन्बॉक्स करके देखते हैं इस फोन के अंदर हमें क्या-क्या मिलता है तो पहले हम इसे खोल लेते हैं और इसी के साथ गाइस मैंने इससे पहले भी मतलब दो अन्बॉक्सिंग करेंगे एक तो रेडमी का नोट 10 प्रो ता जो इसी प्राइस सेग्मेंट का ही है डिवाइस और एक आईकू का जैट्री दिवाइस था वो भी आप जाके हमारे चैनल पर अन्बॉक्सिंग देख सकते तो यह हो गया हमारा बॉक्स उपन देखते हैं इसके अंदर हमें क्या-क्या मिलता है तो पहले तो उपर ही कुछ पेपर वक्स वगेरा हमेरे ख्याल से मिल जाते हैं हाँ इसके अंदर आपको उपर ही टीप्यू केस मिल जाता है यह रहा और कुछ पेपर सवाग है और यह हमारे 7M ejector pin है चले तो इसे रखते हैं side में और देखते है box کے अंदर हमें क्या मिलता है तो ऊपर के side में यह हमारा device मिल जाता है poko तो इसे भी रखते है side में और देखते है box के अंदर और क्या है तो box के अंदर उर हमारा सिरफ एक power adapter है जरह हम इसके rating देख लेते हैं कितने watt का है यह तो यह जो हमारा adapter है यह 11 volt 3 ampere max है मतलब यह 33 watt का charger है मतलब charging speed काफी अच्छी होने वाली है इस device की आप देख सकते हैं और जो हमारी Tata के वाल है वो type C यह आ रही है हर device में आप यह देख सकते हैं तो इसे रखते है box को side में और आज देख सकते हैं हमारे device के उपपर तो यह रहा हमारा device हम इसे निगाल लेते हैं जरह और यह जो मैंने color मंगाया है यह black color का हमारे पास variant है आप देख सकते हैं काफी अच्छा मतलब glossy मतलब यह black तो लगी नहीं रहा इसमें मतलब two shaded color है इसमें यह देख सकते हैं आप मतलब यह देखने है black बिलकुल ही नहीं लग रहा देख सकते हैं तो अब देखते हैं जरह हम इसके physical overview के बारे में उपर की side हमें मतलब एक noise cancellation mic मिल जाता है और इसी के बगल में हमें मिल देखने को मिल जाता है आयार sensor आप देख सकते हैं और यह left side में हमारे sim tray है जरह देखते हैं हमारे पास यह hybrid है यह normal तो guys यह hybrid slot है वैसे कोई जरुवत नहीं है इसमें memory card लगाने क्योंकि 128 GB आपको internal मिलती है 6 GB की RAM है इसमें तो काफी अच्छा device है और नीचे की side हमें मिल जाता है type C port और इसी के बगल में मिल जाता है headphone jack और mic और speaker grid मिल जाते हैं और right side में हमें power on button उसी के उपर हमें fingerprint sensor मिल जाता है और इसी के उपर ही हमारे आ जाते है volume rockers तो देखने में काफी अच्छा है बट यह थोड़ा सा मुझे न डिवाइस थिक लगा as comparison to अगर note 10 pro देखें तो उसके इसाब से तो चलिए device को बूट कर लेते हैं और जब तक हमारा device बूट होता है तब तक हम इसकी कुछ configuration के बारे में जान लेते हैं तो गाइस यह हमने कर लिया device को setup मतलब इसमें भी कुछ मतलब पहले से प्रिइंस्टॉल डैप है और यह जो MIUI 4 POCO आता है उसी के साथ आता है यह device यह देख सकते हैं आप setting में जाके about phone में देख लिजे अभी MIUI 12 पे यह run कर रहा है और इसका update भी आ रखा है और इसमें से 128 GB में से 16.6 GB का आपको occupied space मिल जाता इसके अंदर मतलब और तो सब ठीक है बट यह जो इसमें पहले से जो प्रिइंस्टॉल कुछ एप है वो मुझे मतलब वो मतलब मेरे को ना थोड़ सा मतलब और से लगते हैं मतलब यह जैसे कि अभी इसमें उतनी तो नहीं है जैसे कि जितने के MI में देखने को मिल रहे थे बट हैं मिल जाती हैं तो यह था कुछ हमारा मतलब डिवाइस का पहला इंप्रेशन की मतलब कैसा है और हम जड़ा देखते हैं एक चीज और कि यह जो हमारी जो डिस्प्ले है इसमें 120 हर्ट की मिलती है तो हम जलते हैं डिस्प्ले की सेटिंग्स में तो इसमें रिफ्रेश रेट है पर आपने देखा ही था जो डिवाइस चल रहा था अब यह 120 हर्ट कर दिया है मैंने तो आपको पता अंधाजा लग गया हुआ कि मतलब फोन मतलब काफी स्मूथली कितना वर्क कर रहा है और 860 तो प्रसेसर है इसमें स्नैप ड्रगन तो आप अंधाजा लगा सकते हैं कितन अब बात है और चलिए कुछ इसके कैमरा सेंपल्स वग्यरा देख लेते हैं और मैं दिखा देता हूं कुछ आपको डिवाइस से क्लिक करके आपको दिखा दे रहा हूं देख लीजिए आपकी स्क्रीन के उपर आ रहे हैं तो कैमरा सेंपल्स आपने देखे लिए होंगे कि आपको मतलब अंदाजा लग गया हूँ कैमरा किस तरीके से वर्क कर रहा 48 मेपिक्सल का कैमरा इसके अंदर तो उसे साब से मतलब ठीक है जो भी है बट ऐस पर्फॉर्मेंस इस डिवाइस को मैं तो कहूंगा कि कोई बीट कर सकता और स्मूथ इतना वर्क कर रहा है यह अभी मेरे हाथ में बाकी तो मैं यूज करके बताऊंगा इसका मतलब नेक्स वीडियो जो इसके उपर मैं रिव्यू की बनाऊंगा तो उसमें आपको पता चल जाएगा कि यह डिवाइस मतलब वाकई कैसा वर्क कर रहा है तो इस वीडियो को यही पर एंड करते हैं और मिलते हैं नेक्स वीडियो में जल्दी तो तब तक के लिए हमारे चैनल पर बने रहे हैं वीडियो पसंद आई तो लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें और तो कुछ नहीं चलिए फिर वीडियो खतम करते है मिलते है नेक्स्ट वीडियो में थैंक यू फॉर वाचिंग जैहिन वंदे मात्रम